Ziva fertility centres अगले महीने यानी मई में एक फ्री कैंप हर सेंटर में कंडक्ट कर रही है, यानी कोमपल्ली, सनत नगर, बंजारा हिल्स और मणिकोंडा। हर शनिवार ये कैंप कंडक्ट किया जाएगा और इसमें फ्री कंसल्टेशन, रजिस्ट्रेशन, काउंसलिंग और सीमेन एनालिसिस इंक्लूडेड है। अवश्य इस मौके का फ़ायदा उठाइए और आकर अपने इन्वेस्टिगेशंस करवा के ट्रीटमेंट ऑप्शंस ज़रूर मालूमात कीजिए। Thank you. नमस्कार, मैं doctor Suvarchala Ziva fertility centres में Scientific Director हूँ। आज हम जानने की कोशिश करेंगे कि एक्सरसाइज का क्या कुछ ivf success से संबंध है या नहीं। क्या एक्सरसाइज करना अच्छा है या बुरा है? क्या ivf के दौरान आप एक्सरसाइज कर सकते हो या उसके पहले से आपको करते रहना चाहिए ताकि आपका सक्सेस रेट बढ़े? तो ये जान लीजिए कि ये सब साइंटिफिक डेटा द्वारा देखा जा सकता है। कई स्टडीज ने ये कहा है कि एक्सरसाइज करने से फायदा ही है, ivf का सक्सेस रेट बढ़ता है। कई स्टडीज ने ये कहा है कि एक्सरसाइज करने से ivf का सक्सेस रेट कम होता है। तो ये सारी प्रॉब्लम्स की वजह से, क्योंकि इतना कंट्रोवर्सी था इन सारे स्टडीज़ में, छोटे छोटे स्टडीज़ में, कि एक मेटा एनालिसिस किया गया 2018 में। इस मेटा एनालिसिस में सारे छोटे स्टडीज़ को लेकर एक बड़ा स्टडी किया गया कि देखने के लिए कि इसका कुछ फ़ायदा है या नहीं। तो कई स्टडीज़ ने कहा कि फ़ायदा है और कई ने फिर कहा नहीं है। सो ये जानने की कोशिश कीजिए कि इनका एंड पॉइंट क्या था। कई स्टडीज़ का एंड पॉइंट था कि स्कैन में pregnancy के बाद अगर फीटल हार्ट, बच्चे का हार्ट बीट दिख गया तो पॉजिटिव है। तो कई स्टडीज़ ने कहा कि हार्ट बीट दिख गया तो एक्सरसाइज अच्छा है। कई स्टडीज़ ने कहा कि एंड पॉइंट हमारा लाइव बर्थ रेट रहेगा, यानी कि हाथ में जब बच्चा आ जाता है, पैदा हो जाता है, वो हमारा एंड पॉइंट रहेगा। इसलिए क्योंकि एंड पॉइंट्स अलग थे, ये कहना बहुत मुश्किल हो गया इस मेटा एनालिसिस के स्टडी के बाद कि एक्सरसाइज अच्छा है या नहीं। बट इससे ये खबर तो ज़रूर निकली है, ये इन्फॉर्मेशन तो हम ज़रूर पा पाए हैं कि एक्सरसाइज से कुछ बुरा नहीं होता। तो अगर पॉजिटिव आए या नेगेटिव आए, एक्सरसाइज से कुछ नेगेटिव होने के चांसेस नहीं है। आप उसे पहले भी कर सकते हैं, ivf के दौरान भी कर सकते हैं। ऑफ कोर्स एम्ब्रियो डालने के बाद एक्सरसाइज नहीं करने के लिए कहते हैं, क्योंकि यही टाइम है जब एम्ब्रियो बच्चेदानी में चिपकना शुरू होता है, तो वो बढ़ता रहता है। तो ये बहुत एक क्रूशियल मोमेंट है। तो एक्सरसाइज, विगरस एक्सरसाइज, बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज नहीं करने के लिए कहा जाता है। अगर इसके बारे में आपको कुछ और जानना है और आप एक्सरसाइज जारी रखना चाहते हैं ivf के दौरान भी, और इसके बारे में आप और जानने की कोशिश कर रहे हैं, या आपको किसी और ट्रीटमेंट में रखा गया जैसे IUI, ovulation induction, लेकिन फिर भी आप एक्सरसाइज जारी रखना चाहते हैं, इसके बारे में अगर आपको और इन्फॉर्मेशन चाहिए तो अवश्य स्क्रीन पे दिखे हुए नंबर्स को फ़ोन कीजिए। इन इन्फॉर्मेटिव वीडियोस बनाने के लिए हमने बहुत मेहनत की है। प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।